सऊदी अरब के जद्दाह में दो दिन चले ipl के mega auction में 10 फ्रेंचाइजी ने छह सौ उनचालीस दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए खर्च किए। ऑक्शन में एक सौ बिरासी खिलाड़ी बिके, इसमें बासठ विदेशी खिलाड़ी हैं। rishav pant इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बने, उन्हें लखनऊ सुपर जायंट्स ने 27 करोड़ रुपए में खरीदा। जब खिलाड़ियों की नीलामी होती है तो उनकी नीलामी राशि से टीडीएस के रूप में कटौती की जाती है। यहाँ हम बता रहे हैं कि ipl में जिन खिलाड़ियों की नीलामी हुई है उन्हें ऑक्शन मनी के मुकाबले कितना पैसा मिलेगा, सरकार के खजाने में कुल कितना पैसा जाएगा। भारत सरकार भारतीय खिलाड़ियों की सैलरी पर 10% टैक्स लगाती है। यह टैक्स ipl फ्रेंचाइजी खिलाड़ी को पेमेंट करने से पहले टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स के रूप में काटती है। वहीं विदेशी खिलाड़ियों की सैलरी पर 20% टैक्स काटा जाता है। उदाहरण के लिए यदि किसी भारतीय खिलाड़ी की सैलरी 10 करोड़ रुपए है तो फ्रेंचाइजी खिलाड़ी को पेमेंट करने से पहले टैक्स के रूप में 1 करोड़ रुपए काट लेगी। वहीं अगर विदेशी खिलाड़ी की सैलरी 10 करोड़ रुपए है तो फ्रेंचाइजी 2 करोड़ रुपए टैक्स काट लेती है। काटे गए टीडीएस को खिलाड़ियों की ओर से भारत सरकार के पास जमा किया जाता है। भारतीय खिलाड़ियों को ipl टीम से जो पैसे मिलते हैं वो आयकर अधिनियम 1961 के तहत टैक्सेबल है। इस राशि को अन्य स्रोतों से आय माना जाता है। ये आय उनकी टोटल इनकम से जुड़ जाती है और इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते समय स्लैब के हिसाब से टैक्स लगता है। वहीं कटा हुआ टीडीएस एडजस्ट हो जाता है। एक वित्तीय वर्ष में एक सौ बिरासी दिनों से अधिक समय तक भारत में मौजूद रहने वाले विदेशी खिलाड़ी इंडियन इनकम टैक्स लॉ के तहत आते हैं। ऐसे मामलों में ipl टीमों से मिले पैसे उनकी आय उनकी कुल आय में जोड़ दी जाती है और टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स लगता है। विदेशी खिलाड़ी जो एक वित्तीय वर्ष में एक सौ बिरासी दिनों से अधिक समय तक भारत में मौजूद नहीं रहते हैं, उनकी पूरी आय पर भारतीय आयकर कानूनों के अनुसार टैक्स नहीं लगाया जाता है। ये क्रिकेटर केवल आयकर अधिनियम 1961 की धारा एक सौ चौरानवे ipl टीम मालिकों के काटे गए टीडीएस को खिलाड़ियों की ओर से भारत सरकार के पास पैसा जमा किया जाता है। ipl टीम मालिकों के काटे गए टीडीएस को खिलाड़ियों की ओर से भारत सरकार के पास जमा किया जाता है। इस बार के ऑक्शन में 10 फ्रेंचाइजी ने छह सौ उनचालीस दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए खर्च किए हैं। इसमें भारतीय खिलाड़ियों पर तीन सौ तिरासी दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए और विदेशी खिलाड़ियों पर दो सौ पचपन दशमलव सात पाँच करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। वहीं 10% टीडीएस के हिसाब से भारतीय खिलाड़ियों का कुल टीडीएस अड़तीस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए बनता है। वहीं विदेशी खिलाड़ियों का 20% टीडीएस के हिसाब से इक्यावन दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए होता है। यानी इस ऑक्शन में खिलाड़ियों को दी गई राशि में से कुल नवासी दशमलव चार नौ करोड़ रुपए सरकार के खजाने में जमा होंगे।